एक बार फिर से स्वागत है आपका। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर हमें टेन से लेकर वन तक डिसेंडिंग ऑर्डर में नंबर print करने हो और While Loop use करना हो तो इसका हम Flow Chart कैसे डिजाइन कर सकते हैं। तो आपका समय ज़्यादा ना लगे इसलिए मैंने Flow Chart को पहले से यहाँ पर डिजाइन कर दिया है। तो आइए समझते हैं इसको। तो सबसे पहले हमने स्टार्ट सिंबल यूज़ किया और क्योंकि हमें नंबर टेन से वन तक जाना था तो हमने आई की वैल्यू को इनिशियलाइज कर दिया है टेन से और यहाँ पर हमने लगा दिया While Loop जो कि है I is greater than equal to one. तो जब आई की वैल्यू ये कंडीशन सेटिस्फाई करता रहेगा, यानी कि ये आई की वैल्यू जैसे पहली बार में टेन होगी तो ten is greater than equal to one, ten जो है वन से बड़ा होता है तो ये कंडीशन ट्रू हो गई। कंडीशन ट्रू हो गई तो ये आई को print करेगा और आई की वैल्यू माइनस होती चली जाएगी। तो माइनस होती चली जाएगी तो ये कब तक होगा, ये जब तक आई की वैल्यू इक्वल नहीं हो जाएगी ये कंडीशन ट्रू होती रहेगी और ये print करता रहेगा। तो इसलिए हमने इसको रिट्रेशन के लिए यहाँ पर ये लूप बना दिया इसको। तो इतना ही काम काम हमें करना था इसमें और मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। और अगर फिर भी कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगा उसको सॉल्व करने की। और यहाँ पर आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ मैं, अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर करिए। तो इस वीडियो को देखने के लिए, लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।